Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों, बिटकॉइन लगातार करेक्शंस दे रहा है, लगातार डिप्स दे रहा है। अब I know ये हर कोई अब ये सुन के परेशान हो गया है कि बाय द डिप, क्योंकि जितनी बार तुम डिप बाय कर रहे हो उतनी बार बिटकॉइन और डिप दे देता है। लेकिन क्या यहाँ पे बिटकॉइन का Bullrun जो है वो ओवर हो गया है कि नहीं, वो हम लोग जानेंगे। ढेर सारी न्यूज है और मेरे भाई फुल ऑन बुलिश न्यूज है, थोड़ी बहुत बेरिश भी है तो वो भी डिस्कस करेंगे, लेकिन ये सब न्यूज देखेंगे। altcoins के लिए न्यूज है वो भी देखते हैं, और हमारा favourite section altcoin of the day, क्योंकि अब मुझे ऐसा लगता है कि भैया बिटकॉइन डायरेक्शन चेंज करने वाला है, तो इसलिए अच्छे अच्छे ये जो altcoins है वो हम वापस से एक्यूमुलेट करना स्टार्ट करेंगे, जो हम लोगों ने शायद पिछले रन में मिस किए थे। ओके, तो टोकन का नाम है Graph Token. ऑलरेडी हमने एक वीडियो इस पे बनाया है, प्राइस टारगेट इसका डिस्कस किया है, और आज फिर जो है वही टारगेट्स एक बार रिवाइज करेंगे, देखते हैं बाइंग जोन में है या नहीं और क्या फ्यूचर है उसका। ओके, तो चलिए बिना वक्त जाया किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं कॉइन मार्केट कैप से। मार्केट कैप कल 1.99 ट्रिलियन डॉलर्स था, आज अगर आप देखते हो तो 1.93 ट्रिलियन डॉलर्स है, 3% मार्केट नीचे है। बिटकॉइन का डोमिनेंस अच्छा खासा पेस पकड़ता है, इथेरियम का डोमिनेंस अब गिर रहा है। अगेन ये जो टाइम है ना, ये वही आपको बताता है कि भैया रिसाइकल हो रहा है सब कुछ। बिटकॉइन में पैसा आना शुरू होगा तो बाद में altcoins में अपने आप आ जाएगा। तो ये एक परफेक्ट टाइम होता है अच्छे altcoins एक्यूमुलेट करने का, और बिटकॉइन और इथेरियम तो डेफिनेटली आपको हमेशा बाय करना ही है। ओके, बिटकॉइन का करंट प्राइस अगर आप देखते हो तो बिटकॉइन 41,628 डॉलर्स पे है, 42,500 आज का हाई था, डेढ़ परसेंट बिटकॉइन नीचे है। नैस्डैक की बैंड बजी है, स्टॉक मार्केट की सॉलिड बैंड बजी है, बट इथेरियम बिटकॉइन जो है वो पहले से ही काफी डाउन था, तो इसलिए डेढ़ परसेंट ही करेक्ट हुआ है। ओके, अगर हम लोग बिटकॉइन का चार्ट देखते हैं तो ये चार्ट हम लोगों ने कल भी देखा था, और आई थिंक ये हम लोग तब तक रखेंगे जब तक हम लोग हमारा पहला टारगेट जो है वो एट्टी थाउजेंड डॉलर्स का टच नहीं करते। ओके, सो थोड़ा वेट और मैंने आपको वही बोला था कि कंसोलिडेशन होपफुली और 2-3 हफ्ते, लेकिन उसके बाद बिटकॉइन जो है वो मूव करेगा ही। और अगर बिटकॉइन का क्लीनर चार्ट आप देखना चाहते हो तो देखो यहाँ है आपके सामने, जहां मैं आपको वही बोल रहा हूँ, हम लोग थोड़ा और इस येलो लाइन के ऊपर कंसोलिडेट करेंगे 42 43 के आसपास, लेकिन फाइनली हम लोग फिर से 64 65 को टेस्ट करेंगे, करेक्शन 53 तक का, और वहां से हमारा मूव जो है एक लाख छह हजार डॉलर्स की तरफ बढ़ेगा और हमारा अल्टीमेट टारगेट एक तीस वो अचीव होगा। तो ये बहुत ये बड़ी पिक्चर है, क्लीनर पिक्चर है, तो मैं वही आपको बोलूंगा कि छोटा-छोटा price action daily 4 hourly वो देख के डरो मत।
बड़ी पिक्चर देखो तो इट्स ऑल सेट ओके अब अगर तुम देखते हो तो देखो ये कल सॉलिड डिप्स आए थे, सब कुछ बिटकॉइन चालीस हजार के नीचे था, ये मतलब सब ऑल्ट कॉइन की बैंड बजी थी कल ओके लेकिन धीरे धीरे सब कुछ रिकवर हो रहा है और अभी साइडवेज कंसोलिडेशन ही हम लोग देखेंगे तो डरने जैसा कुछ नहीं है। अब ये आदमी अगर ये भी आज से पांच छह साल पहले ऐसे डरा होता तो शायद ये रिचेस्ट crypto बिलियनियर नहीं होता ओके इनका नाम है सीजी, ये Binance के सीईओ है। मैं वही कहूंगा यार, देखो बड़ा बनने के लिए ना तुम्हें ज्यादा पैसा नहीं, बड़ी सोच चाहिए, और पैसा थोड़ा बहुत हुआ नहीं हुआ वो तुम जुगाड़ कर ही लेते हो, लेकिन जो सोच है ना, सोच और वो हिम्मत, वो लाना बहुत मुश्किल है। एलॉन मस्क की टेस्ला गाड़ी दो बार बैंकरप्ट होने वाली थी, लेकिन उन्होंने जैसे तैसे करके हिम्मत नहीं हारी, मेहनत करते रहे, शायद सड़क पे भी सोए, बिना खाए भी सोए। कौन सोच सकता है कि दुनिया का सबसे अमीर आदमी उसने ये सब देखा, बट देखा सीजी चाइना में है, हम सबको पता है कि चाइना में गवर्नमेंट क्या हाल करती है। अलीबाबा के सीईओ अभी भी गायब है। सो मेरे भाई वहां रह के भी इस आदमी ने हिम्मत नहीं हारी। आज की डेट में सारी दुनिया में शायद उनके एक्सचेंजेस है, इंडिया में वजीर एक्स इन्होंने खरीदी है। सो यार थोड़ा बहुत हमें इनसे सीखना ही पड़ेगा ऐसे सिचुएशंस में डरने की जगह ओके बिट फार्म जो एक माइनिंग फर्म है, उन्होंने 40 मिलियन डॉलर्स के बिटकॉइन जो है वो बाय किए हैं जैन फर्स्ट वीक में। 1000 बिटकॉइन उन्होंने जो है वो बाय किए हैं। सो मैं वही कह रहा हूँ, वेल्स बाय कर रहे हैं, अमीर आदमी बाय कर रहे हैं, माइनर्स बाय कर रहे हैं, तो हम पीछे क्यों है यार? तो हमें भी थोड़ा थोड़ा बाय करना ही चाहिए। दूसरी बड़ी news, billionaire investor Bill Miller okay आप लोग जरूर इनका वीडियो देखना, मैंने आज ही हमारे ट्विटर पे भी पोस्ट किया है और मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल में भी डाला है, तो एक बार इनका वीडियो देखो और समझो कि क्यों इन्होंने अपना 50% पैसा जो है वो बिटकॉइन में डाल दिया है ओके इस आदमी के पास अपॉर्चुनिटी थी 200 डॉलर में बिटकॉइन बाय करने के लिए, उन्होंने किया, 500 पे बाय किया, लेकिन उसके बाद वो सिर्फ साइडलाइंस पे थे और सिर्फ बिटकॉइन को देख रहे थे और तीस हजार डॉलर्स पे उन्होंने और बिटकॉइन बाय किया ओके तो मेरे भाई मैं वही कहता हूँ, देखो अगर उनको वो भी यही सोचते हैं यार मैंने दो सौ पांच पे बाय किया, अब तीस हजार पे मैं कैसे करूं, नहीं, उन्होंने अपना पचास परसेंट हिस्सा जो है वो बिटकॉइन में डाला, ऑलमोस्ट पचास परसेंट हिस्सा उनका अमेज़न में है। तो मेरे भाई तुम खुद समझो, जब लोग ऐसा पोर्टफोलियो बना रहे हैं तो बिटकॉइन का फ्यूचर क्या है। और इन्होंने एक बहुत ही अच्छी बात की, तुम्हें अगर तुमने कभी वॉरेन बफे के स्टेटमेंट सुने होंगे बिटकॉइन के लिए, तो वो हमेशा यही कहते हैं कि बिटकॉइन का कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं है, इसलिए मैं बिटकॉइन में इन्वेस्ट नहीं करूंगा। बिटकॉइन मुझे डिविडेंड नहीं देता, इसलिए मैं बिटकॉइन में इन्वेस्ट नहीं करूंगा। तो उसका जवाब इन्होंने क्या दिया कि चलो ठीक है, तुम्हें ऐसा लगता है कि बिटकॉइन डिविडेंड नहीं देता, ठीक है, ये जो पोकेमॉन कार्ड्स है, तुम देखो स्कूल में बच्चे क्या करते हैं, पोकेमॉन कार्ड्स अपने जाके बेचते हैं, उसका क्या वैल्यू है? पिकासो की पेंटिंग जो थी उसका क्या इंट्रिंसिक वैल्यू? NFT जो सिर्फ इसी साल, मतलब अभी कितने दस दिन हुए, दस दिन में दो बिलियन डॉलर्स की सेल, उसका क्या इंट्रिंसिक वैल्यू है? नहीं, होता क्या है, देखो उसमें यूनिकनेस है और बिटकॉइन में स्केर्सिटी है। 1933 में जब रिसेशन आया था तो यूएस गवर्नमेंट ने क्या किया, उन्होंने अपने सब लोगों को बोला कि भैया तुम्हारे पास जितना भी सोना है हमें बीस डॉलर पर पाउंड तुमको बेचना पड़ेगा, अगर तुम बेचोगे तो वेल एंड गुड, नहीं बेचोगे तो तुमको सीधा जेल में डालेंगे और तुम्हारा सोना तुमसे छीन लेंगे। अगले दिन उन्होंने वो सारा का सारा सोना जो है वो दो सौ डॉलर का कर दिया गवर्नमेंट ने, लोगों से छीनने के बाद। यही अगर वो बिटकॉइन में तुम्हारे साथ करते हैं तो तुम बिटकॉइन एक सेकंड में कहीं पे भी किसी भी वॉलेट में भेज सकते हो, किसी के बाप को भी पता नहीं चलेगा कि तुम्हारे पास बिटकॉइन था या है या कहाँ है, राइट? सो इसीलिए इसे डिजिटल गोल्ड बोला जाता है। सो मेक श्योर ये वीडियो जरूर देखो, तो ये तुम्हें और कॉन्फिडेंस देगी और होप देगी, और इस टाइम पे हमें वही चाहिए, और बिटकॉइन जरूर जो है वो यहाँ से डायरेक्शन चेंज करेगा ही। ओके, नेक्स्ट बड़ी न्यूज, जर्मन का बैंक नियो बैंक जो है वो भी इस साल तक crypto trading ले आएगा। सो ये बहुत बड़ी न्यूज है। डिज्नी मेटावर्स में आ रहा है, सो अगेन ये बहुत ही बड़ी न्यूज है। इसके अलावा अगर हम लोग टेक्निकल्स देखें तो मेरे भाई ये है टेक डेव जी का चार्ट। तो अगर अब तुम देखो टेक डेव का चार्ट तो वो वही बोल रहा है कि यार जैसा कि हमने कल भी डिस्कस किया, तो ये सिर्फ एक करेक्शन टाइम है, यहाँ से बिटकॉइन वापस ऊपर जाएगा ही, सो डरने जैसा यहाँ कुछ भी नहीं है। ओके, और अप ट्रेंड में ऐसा होता है, तुम देखो अगर यहाँ देख रहे हो ना तो ऐसे वेव्स बनते ही है। सो ए बी और सी ये बड़े वेव्स है, अगर तुम यहाँ देख रहे हो ए बी और ये सी, और यहाँ पे भी हम लोग वैसा ही अभी हमारा सी वेव बनाने वाले हैं जो अच्छा खासा पुश हम लोगों को ऊपर की तरफ देगा। ओके, और यहाँ उन्होंने वॉल्यूम के हिसाब से भी हमें समझाया, तो यहाँ वॉल्यूम जो है वो ग्रो करने ही वाली है। सो मेरे भाई मैं अभी भी वही कहूंगा, दो मार्केट में डर है बट ये बाइंग अपॉर्चुनिटी है, ये डरने के लिए नहीं है। अगर तुम ये वीडियो, ये चैनल को फॉलो कर रहे हो और नहीं कर रहे हो तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो अगर इसको तुम सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो। ओके, दूसरी बड़ी न्यूज, ये भी एक बहुत अच्छे यूट्यूबर है, अंडरग्राउंड करके इनका चैनल है, लेकिन यार ये बहुत बढ़िया बंदा है। I think ये कुछ उन्नीस बीस साल की उम्र ही है इनकी, बट बंदे की नॉलेज या टेक्निकल स्किल्स बहुत जबरदस्त है। तो अगर तुम यहाँ पे इनके भी फंडामेंटल्स देखते हो, सॉरी ये टेक्निकल देखते हो, तो ये पहले साइकिल से दूसरे साइकिल तक 903 दिन थे। तो उनका क्या कहना है कि यार हर बार जो साइकिल आता है ना वो लेंदी होता जाता है। ओके, हम लोग सोचते हैं कि चार साल में खत्म होगा, बट ऐसा नहीं, वो साइकिल का लेंथ जो है ना वो बढ़ता ही जा रहा है। तो अभी भी ये भी जो आ, हमारा इस बार का साइकिल है ये शायद 2000 दिन चलेगा, लेकिन बिटकॉइन जो है वो टॉप मारेगा तो भैया दो सौ डॉलर, टू हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर ही। ओके, अगेन हमें अगेन उतना वेट नहीं करना है, इकतीस पे प्रॉफिट्स ले लेने हैं, 2000 पे भी जाए तो अच्छी बात है। तुम्हें ज्यादा फोमो नहीं दिखाना है, क्योंकि हमें बाय कब करना है, जब बेयर मार्केट हो, बुल मार्केट में नहीं। और हो सकता है कि शायद इसके बाद बिटकॉइन में बुल मार्केट ही रहे और कभी बेयर मार्केट आए ही नहीं, क्योंकि अब वो एक बड़ा एसेट, एक ट्रिलियन डॉलर्स का एसेट हो गया है। तो मे बी उसमें तुम्हें इतने 90% करेक्शंस नहीं दिखेंगे, तो 40-50%, लेकिन उस 50% पे तुम्हें वापस से अपनी बाइंग स्टार्ट करनी पड़ेगी। ओके, और अगेन मैं वही कह रहा हूँ, तुम्हें अगर वो नहीं समझे तो सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि तुम्हें हम बताते रहेंगे कहाँ बाय करना है। तीसरा चार्ट अगर तुम देखते हो तो ये आरएसआई लेवल्स के ऊपर है, और आरएसआई तीन ही बार यहाँ तक आया है। पहली बार कोविड क्रैश के टाइम पे, दूसरी बार समर क्रैश के टाइम पे, और तीसरी बार अब। और यहाँ से आगे क्या होगा वो हम सबको पता है, तो सिर्फ थोड़ा और पेशेंस। ओके, तो मैं वही कहूंगा यार, देखो डरने जैसा कुछ नहीं है। और कल ये मैंने भी चार्ट पोस्ट किया था, तो हम लोगों ने डिस्कस भी किया था, तो I hope आप ये भी देख सकते हो। सो भाई भरा हुआ ग्लास तो मेरा बहुत अच्छा दिख रहा है, तो खाली ग्लास मत देखो। ओके, अब ये तो बात हुई बिटकॉइन की। ओके, लेकिन altcoins, इथीरियम भैया बैंड बजी है, तीन हजार डॉलर्स पे है इथीरियम। तो जो छत्तीस सौ सैंतीस सौ के ऊपर हम लोगों ने खरीदा था, वहां से वो अच्छा खासा नीचे गिरा है। ओके, अब तीन हजार डॉलर जो है वो इथीरियम का फिर से एक सपोर्ट है, तो यहाँ आगे इथीरियम का क्या होगा वो हम सबको पता है। मैं तुम्हें वही कह रहा हूँ, इथीरियम बहुत बहुत स्ट्रांग है। कल भी हम लोगों ने एक न्यूज देखी कि ये शायद आने वाले पांच दस साल में most of the financial transactions यही हैंडल करने वाला है, इथीरियम ही। ओके, तो मेरे भाई इसका फ्यूचर बहुत बहुत ब्राइट है। और ये तो जितने डिप्स आए बाय करते जाओ, क्योंकि ये बहुत सॉलिड गेन्स तुम्हें देने वाला है। ओके, मैं आज भी उस दिन को कोसता हूँ जब अस्सी डॉलर्स में ये आया था, मैंने बाय किया बट जल्दी प्रॉफिट्स लिए। क्यों किया मुझे नहीं पता, लेकिन तुम देख सकते हो कि भाई अगर नहीं लिए होते जल्दी प्रॉफिट्स तो कहाँ तक जाता ये। ओके, सो प्रॉफिट्स भी लेने की एक टेक्निक है, वही मैंने बोला कि हमें सिर्फ थोड़ा पेशेंस दिखाना पड़ेगा, और इथीरियम में अभी वो पेशेंस ही तुम्हें दिखाना है। डॉलर कॉस्ट एवरेज करो, बाय करो, दस हजार डॉलर्स ये इजीली अचीव करेगा, इजीली। ओके, इथीरियम के बाद बाकी ऑल्ट कॉइन्स जो अच्छा मूव दिखा रहे हैं उनमें तुम देख सकते हो नियर प्रोटोकॉल आठ परसेंट ऊपर, रोज चार परसेंट ऊपर, बाकी तो भैया सिर्फ खून ही खून है <laughs> हर तरफ, मतलब इतना बुरा है। लेकिन मैं वही कह रहा हूँ कि यार देखो ऐसे दिन भी आएंगे, हर बार मार्केट ऊपर ही जाए ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन तुमको ऐसी सिचुएशन में हिम्मत रखनी है, क्योंकि इसके बाद जो दिन आएगा ना या इसके बाद जो मूव्स आएंगे वो बहुत ही सॉलिड होंगे। ओके, तीस हजार डॉलर्स पे हम सबको पता है कि लोगों की क्या हालत हुई थी, लेकिन तीस से वापस हम लोगों ने सत्तर हजार डॉलर्स बनाया, जो बहुत ही जबरदस्त था। ओके, और अगेन altcoins में पैसा उतना नहीं जाता, इसीलिए तुम्हें हमेशा बिटकॉइन और इथीरियम में अपना पोर्टफोलियो बड़ा रखना ही पड़ेगा। ओके, और इसका मतलब ये नहीं कि अभी altcoins में पैसा नहीं आएगा, एक और ऑल्ट रन आएगा और भाई ये वाला जो होगा वो लास्ट ही होगा, तो वहां हमें प्रॉफिट्स लेने हैं। ओके, altcoins की बात हुई है तो Cardano के बिना बात खत्म नहीं हो सकती। Cardano ने देखो सैमसंग के साथ मिलके जो एक मिलियन पेड़ लगाने की बात की थी, वो, वो अपने गोल्स के पास है, ऑलमोस्ट दे रीच हो गया है उनका शायद वो, तो एक मिलियन पेड़ उन्होंने लगा दिए हैं, जो बहुत ही अच्छी बात है। और Cardano जो है वो बहुत जबरदस्त है यार। तो ये देखो तुम क्लाइमेट वाइज भी अच्छा काम कर रहे हैं, वैसे भी प्रूफ ऑफ स्टेक है तो वैसे भी एनवायरनमेंट को कोई खास नुकसान नहीं है, लीडर अच्छा है, प्रोजेक्ट जबरदस्त है, दस डॉलर का टारगेट आएगा। ओके, मैटिक अगेन अब टाइम है बाय करने का। मैटिक के जो को फाउंडर है वो बोल रहे हैं कि भैया Polygon has more traction than Solana, लेकिन अभी तक उसके दाम में उतना सॉलिड मूव नहीं आया, लेकिन आने वाले समय में वो आएगा ही। हम लोगों ने रिसेंटली मैटिक के ऊपर वीडियो देखी थी जहां उसके एड्रेसेस बाकी सब लेयर वन से बहुत ही ज्यादा हाई थे, बहुत ज्यादा। तो मूव भी आएगा मेरे भाई, और दस डॉलर्स ये भी अचीव करेगा। ओके, अब इसके बाद बात करते हैं हमारे ऑल्टकॉइन ऑफ द डे की, जिसका नाम है graph token. Current price 54 cents, 8% आज ये टोकन नीचे है। मार्केट कैप पांच बिलियन सॉरी ढाई बिलियन डॉलर्स का है। सर्कुलेटिंग सप्लाई 47% है बाहर, इसीलिए मैं थोड़ा इसमें मतलब पैसा जो है वो संभाल के डालूंगा, हमें ज्यादा डालने की जरूरत नहीं है और हमें प्रॉफिट्स भी टाइम पे लेने हैं। We don't want to stay longer in this, क्योंकि जिस प्रोजेक्ट का तुम देख सप्लाई कम है बाहर, उसमें ये रिस्क रहता है कि यार इन्वेस्टर्स या फिर टीम के पास बहुत ज्यादा और वो तुम पे डंप ना कर दे, तो वैसा तुम्हें रिस्क नहीं लेना है। ओके, बट प्रोजेक्ट अच्छा है, क्यों अच्छा है? उनके एपीआई यूज करके तुम जो है वो इथीरियम के डेटा को, अ, ऐसा इथीरियम के डेटा पे क्वेरीज मार सकते हो, तो कल को तुम वो डेटा यूज कर सकते हो जो फ्यूचर है। ओके, उसके बाद अगर तुम देखते हो तो वेब थ्री वाले, वेब थ्री पे भी ये लोग काम कर रहे हैं जो अगेन फ्यूचर है। फिर उसके बाद अगर तुम देखते हो तो काफी सारे फीचर्स हैं इनके, अगर इनकी सर्विसेज कहाँ कहाँ यूज हुई है वो भी तुम देख सकते हो। तो हर जगह है ये लोग, Matic, XDAI, Near, Celo, Binance Chain, Avalanche, Arbitrum, Fantom. So जबरदस्त इनका जो है वो, अ, मार्केट में प्रेजेंस है। प्रोडक्ट्स अगर तुम इनके देखते हो या फिर लाइव प्रोडक्ट्स UNISWAP सिंथेटिक्स माना तो सब बड़े बड़े या सब फ्यूचरिस्टिक जो प्रोजेक्ट्स है वो इस ग्राफ के एपीआईज को यूज कर रहे हैं। ओके, तो भैया फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है, मनी वाइज बहुत जबरदस्त वीसी जिसको सपोर्ट करते हैं। सो अगेन बहुत बढ़िया। ट्विटर के ऊपर जाओगे तो कम्युनिटी बहुत बढ़िया, 198 के फॉलोअर्स है उनके, जो बहुत ही जबरदस्त है। टेक्निकली अगर तुम देखते हो तो तब भी ये टोकन बहुत स्ट्रांग है और यहाँ ये सपोर्ट के ऊपर है। ओके, तो ये एक परफेक्ट बाइंग जोन है और जैसे कि मैंने तुम्हें बोला ये 2.87 हम लोगों को वापस रीटेस्ट करना है, लेकिन उसके अलावा ये पांच डॉलर्स तक ये कॉइन जा सकता है, पांच या छह डॉलर्स तक, और हमें उसी का वेट करना और वहां प्रॉफिट्स लेने। लेकिन ये is the best time to buy this product, okay, या प्रोजेक्ट, सॉरी। बट वही मैं कह रहा हूँ, अच्छा प्रोजेक्ट है और ये बाइंग टाइम बहुत ही सॉलिड है। और यहाँ से हमें क्या करना है, सिर्फ टारगेट थ्री तक होल्ड करना है, लेकिन मेक श्योर हर टारगेट के ऊपर पांच पांच दस दस परसेंट जो है वो प्रॉफिट्स निकालते रहो। स्टॉप लॉस जो रहेगा वो इस व्हाइट लाइन के एग्जैक्ट नीचे रहेगा ताकि हम लोग ज्यादा लॉस ना ले। ओके, तो तुम देखो तीन या चार परसेंट का ही तुम्हें लॉस होगा अगर इन केस ये गलत आया तो, बट अगर प्रॉफिट्स देखोगे तो तुम यहाँ से पांच सौ परसेंट के प्रॉफिट्स है। सो ये बहुत ही जबरदस्त ट्रेड है। ओके, तो वही मैं कहूंगा अगेन डरने जैसा कुछ नहीं है और डरना भी मत। बिटकॉइन जो है वो ऐसा ही है, बहुत जल्दी हम लोग वापस बिटकॉइन में वो मूव देखेंगे जब वो वापस अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करते हुए एक नया हाई बनाएगा। सिर्फ थोड़ा पेशेंस, दैट्स इट. ओके, तो चलिए मेरे भाई आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और आपसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.